नमस्कार, राम राम, सत श्री अकाल दोस्तों। <clears throat> कल की क्लास में हम लोगों ने पढ़ा था बाबर के बारे में, और जैसा कि मैंने वादा किया था कि ये सीरीज <clears throat> इतिहास के हर एक पन्नों पर अपनी दखल देगी और आप तक इतिहास की हर छोटी बड़ी जानकारी पहुंचाएगी। तो आज बारी है बाबर के बेटे हुमायूं की। जी हाँ, हुमायूं एक ऐसा बादशाह जिसका जीवन लुढ़कते हुए शुरू हुआ और लुढ़कते लुढ़कते ही अपने जीवन की अंतिम सांसें लेता है। तो आज चलिए देखते हैं हुमायूं के जीवन की उपलब्धियां, हुमायूं का जन्म, हुमायूं से आए हुए एस एस सी के सभी एग्जामों में पिछले दो या तीन सालों के सवालों का भी विश्लेषण। तो शुरुआत करते हैं, बात करें हम हुमायूं की, तो हुमायूं की सत्ता कब से कब तक रही? हुमायूं की सत्ता पंद्रह सौ तीस से पंद्रह सौ छप्पन तक रही, लेकिन इसका जन्म कब होता है और कहां होता है? तो आपको मैंने कल बताया था कि बाबर ने बारह सौ चार सॉरी पंद्रह सौ चार में काबुल पर कब्जा कर लिया था। कहां पर? काबुल, अफगानिस्तान, जिसे छोटा हिंद कहा जाता है, वहीं पर बाबर का के बेटे, जी हां, हुमायूं का जन्म होता है। हुमायूं बाबर की सभी संतानों में सबसे बड़ा है। तो पिता इसका बाबर और माता बाबर की तीसरी पत्नी माहम बेगम है। कौन है? बाबर की तीसरी पत्नी माहम बेगम से बाबर हुमायूं का जन्म होता है आ, जो है छह मार्च पंद्रह सौ आठ ईस्वी में। कहां पर? काबुल में। ठीक है, काबुल में जन्म होता है। तब तक बाबर ने काबुल में अपनी सत्ता स्थापित कर ली थी और इस समय जो है बाबर मिर्जा नहीं बल्कि बाबर बादशाह या बाबर पादशाह के रूप में जाना जाता था। आगे चलते हैं, बाबर के मरने के बाद हुमायूं को गद्दी नसीब होगी, लेकिन उसके पहले क्या हुमायूं ने कुछ गुल खिलाए हैं? तो हुमायूं नासिरुद्दीन मोहम्मद, यस, नाम इसका क्या है? इसका नाम है दोस्त नासिरुद्दीन मोहम्मद उर्फ हुमायूं, जिसे भाग्यशाली कहा जाता है। नाम तो भले ही भाग्यशाली हो, लेकिन पूरा जीवन इसका दुर्भाग्य में बीता। जवान बचपन से लेके जवानी तक बीत गई इसकी बाबर के संघर्षों में, और खुद जब सत्ता मिली तो इसके सामने एक चुनौती खड़ी हुई जिसका नाम है शेरशाह सूरी, और इसे दिल्ली छोड़कर भी भागना पड़ा। तो बात करते हैं, जी हाँ, नासिरुद्दीन मोहम्मद उर्फ हुमायूं, जिसे भाग्यशाली कहा जाता है, अपने तीन भाइयों कामरान, अस्करी, हिंदाल में सबसे बड़ा था। कामरान और अस्करी का जन्म बाबर की पांचवी पत्नी गुलरुख बेगम से हुआ था। किससे हुआ था? गुलरुख बेगम। और हिंदाल जो है गुलबदन बेगम का, और उसकी बेटी है गुलबदन बेगम का जन्म बाबर की छठी पत्नी दिलदार बेगम से हुआ था। ये वही गुलबदन बेगम है जो हुमायूं के जीवन के बारे में हुमायूं नामा लिखती है, और वो हुमायूं नामा लिखवाता है हुमायूं का जो है बेटा, हुमायूं का बेटा अकबर। जी हाँ, ये वही गुलबदन बेगम है जिसे कहा जाता है कि ये हुमायूं की चचेरी बहन है। किसकी पत, जो है <clears throat> बेटी है ये? दिलदार बेगम की, और इनका भाई है हिंदाल। जी हाँ, तो भाई बाबर कोई अमर और जो है सात्विक तो था नहीं, तो जो शाश्वत नहीं है, जो अमर नहीं है, उसकी मृत्यु सुनिश्चित है। और ऐसी स्थिति में जब बाबर की मृत्यु होती है तो बाबर के मरने के बाद हुमायूं सत्ता में आता है। लेकिन उसके पहले हुमायूं को बाबर ने बारह वर्ष की आयु में ही बदख्शां के प्रशासन की जिम्मेदारी दे थी। मतलब पंद्रह सौ बीस में ही। कब? पंद्रह सौ बीस। पंद्रह सौ बीस जब भारत की तरफ बाबर का रुख जो है नहीं था, दिल्ली पर बाबर का कब्जा नहीं था। तो हुमायूं <clears throat> बाबर की मृत्यु के तीन दिन बाद उनतीस दिसंबर पंद्रह सौ तीस में आगरा में अपना राज्यारोहण करता है। कारण उसका राज्यारोहण की इतनी जल्दी इसलिए दी क्योंकि इसका एक प्रतिद्वंदी इसका खुद का सगा भाई था। जी हाँ, इसका खुद का सगा भाई जिसे कामरान नाम से जाना जाता है, वो इसका सबसे बड़ा प्रतिद्वंदी था। तो बाबर के मरने के बाद इसने आगरा में ही अपना राज्यारोहण करवाया, राज्याभिषेक करवाया और हिंद का अगला शासक बना इस मुगल वंश का। तो पहला और अंतिम शासक था जिसने अपने भाइयों का साम्राज्य विभाजन किया। जी हां, ये भारत के इतिहास का एकमात्र शासक है जिसने अपने राज्य का विभाजन अपने भाइयों के बीच में करता है। तो ये ऐसा करने के लिए आपने एक सिंपल सी कहानी सुनी होगी, देखा भी होगा कुछ सीरियल्स वगैरह में कि बाबर अपने जीवन के अंतिम सॉरी हुमायूं जो है पंद्रह सौ तीस में भयंकर रूप से बीमार पड़ता है और बाबर इसके लिए दुआ करता है कि या अल्लाह मुझे उठा ले, मेरे बेटे को बख्श दे। ये कहानी है, सच्चाई इसमें कितनी है ये तो बाबर ही बता सकता है या फिर हुमायूं बताएगा, ठीक है, और ये दोनों इस दुनिया में नहीं है। तो फाइनली बाबर की दुआ रंग लाती है और हुमायूं बच जाता है और बाबर बीमार होता है। बाबर बीमार की अवस्था में, जब बाबर बीमार था तो उसने हुमायूं से वचन लिया था कि हुमायूं मेरे मरने के बाद ये साम्राज्य अपने भाइयों में बराबर बांट देना। ये बाबर का हुमायूं से लिया हुआ वादा है जो हुमायूं ने पूरा किया। तो चलिए देखते हैं हुमायूं ने अपने इस राज्य का बंटवारा कैसे किया। कामरान को काबुल और पंजाब और कंधार, कामरान को काबुल मतलब अफगानिस्तान की वो सत्ता जिससे बाबर सबसे ज्यादा प्यार करता था। काबुल, पंजाब और कंधार ये तीनों एक दूसरे से सटे हुए क्षेत्र थे जो कामरान को दिया, जो कामरान इसका सबसे बड़ा प्रतिद्वंदी था।
अस्करी को उसने संबल की जागीर प्रदान कर दी और हिंदाल को अलवर की जागीर दी, ताकि सारे के सारे भाई संतुष्ट हों, आपस में विद्रोह की संभावना न के बराबर। उसने अपने चचेरे भाई सुलेमान मिर्जा को हुमायूं ने बदख्शा की जागीर दी। भाई आज के जमाने में अपने चचेरे भाई को लोग एक कौड़ी जमीन नहीं देते, हुमायूं ने तो अपने चचेरे भाई को बदख्शा की जागीर पकड़ा दी थी, पूरा पूरा एक साम्राज्य। जी हाँ, अब यहां आप लोग सोच रहे होंगे सर जागीर दे दी, ठीक है, <clears throat> और साम्राज्य दे दिया, तो क्या सब ये लोग स्वतंत्र हो गए? बिल्कुल नहीं। ये कहीं ना कहीं हुमायूं की अधीनता में शासन करते थे, लेकिन इन्हें स्वतंत्र निर्णय, स्वतंत्र राजस्व और स्वतंत्र व्यवस्था का अधिकार था। याद रखिएगा इस बात को। <clears throat> प्रारंभिक दिनों में हुमायूं के लिए सबसे बड़ी चुनौती अफगान। जी हां, अफगान इसके प्रारंभिक दिनों की भी चुनौती थे और इसके अंतिम दिनों में भी अफगान ही चुनौती रहे, क्योंकि अफगानों की चुनौती के कारण ही हुमायूं को दस साल सत्ता से दूर रहना पड़ा। आपने हुमायूं का टेन्योर देखा है ना, पंद्रह सौ तीस से लेके पंद्रह सौ छप्पन, भाई साहब इसमें दस साल का गैप है। पंद्रह सौ चालीस सॉरी हाँ हाँ पंद्रह सौ चालीस से लेकर के पंद्रह सौ पचपन, पंद्रह वर्षों का गैप है। पंद्रह वर्षों तक हिंद की सत्ता से दूर रहा है हुमायूं। आखिर किसने इसे हिंद की सत्ता से दूर किया था? आइए इस विषय में चर्चा करते हैं। तो जिस समय हुमायूं दिल्ली और आगरा में अपने आप को मजबूत कर रहा था, उसी समय बंगाल और बिहार में बंगाल और बिहार में एक अफगान नाम बहुत तेजी से उभर के आ रहा था, जिसे शेर खान कहते थे, शेर खान। जी हां, इसके बढ़ते हुए प्रभुत्व को दबाने के लिए बाबर ने पहले सॉरी हुमायूं ने पहले भी प्रयास किया, लेकिन पहले के प्रयास में यह सफल रहा, लेकिन अंतिम प्रयास इसका इसके ही ताबूत में कील साबित हो गया। तो चलिए वो प्रयास देखते हैं और देखते हैं कि हुमायूं ने वो कौन सी लड़ाई लड़ी जिसमें इसे अपने ही ताबूत में कील ठोकने की स्थिति बनी। तो हुमायूं का दूसरा प्रबल शत्रु गुजरात का शासक बहादुर शाह था। पहला सैन्य अभियान इसका जो है पंद्रह सौ चौंतीस में होता है, नोट करिए इसे। पहला इसका प्रबल सैन्य अभियान कालिंजर के शासक प्रताप रुद्रदेव चंदेल के विरुद्ध होता है। खैर ये सैन्य अभियान तो सामान्य सैन्य अभियान था। बाबर के जीवन की कड़ी उलझती लटकती फटकती अंत में दो युद्धों पे आके टिक जाती है, जो अब बार बार एस एस सी आपसे पूछता है। तो वो दो युद्ध हुमायूं के जीवन के कौन से रहे? एक युद्ध है चौसा का, जब बंगाल और बिहार में अफगान शक्ति शेर खां के जो है नेतृत्व में बहुत तेजी से उभर रही थी, तो हुमायूं को अपनी गद्दी पर खतरा दिखाई दिया। हुमायूं ने छब्बीस जून पंद्रह सौ उनतालीस को छब्बीस जून पंद्रह सौ उनतालीस को दोस्त चढ़ाई कर दी। कहां? बंगाल और बिहार की तरफ। और चौसा में मुलाकात होती है इसकी शेरशाह सूरी से। तो हुमायूं शेर खां के बीच निर्णायक युद्ध हुआ चौसा में। चौसा गंगा और करमनासा नदियों के मुहाने के समीप बक्सर के से दस किलोमीटर दूरी पर स्थित था, तो इसे चौसा का युद्ध कहते हैं। इस युद्ध में हुमायूं ने शुरुआत जरूर की थी, लेकिन बहुत बुरी तरह मुंह की खाई, बहुत बुरी तरह पराजित हुआ। और पराजित होकर के वापस पराजित होकर के वापस जब आगरा की तरफ मूव किया, तब तक हम जो है शेरशाह समझ चुका था कि अब ये पिंजरा मेरी मुट्ठी में है, अब ये पिंजरा मेरी मुट्ठी में है। उसने हुमायूं को यूं ही नहीं जाने दिया, लग गया उसके पीछे। और इसी चौसा के युद्ध को जीतने के बाद हुमायूं ने जी <clears throat> शेर ए आदिल, शेर ए आदिल की उपाधि ली। जी हां, तो अब वो अपने आप को भारत का बादशाह मानने को तैयार था। लेकिन भारत का बादशाह तब माना जाता जब हुमायूं मैदान छोड़ के भाग चुका होता। और लग गया वो हुमायूं के पीछे। हुमायूं के पीछे लगा हुआ वो कहां पहुंचता है? कन्नौज। जी हां, चौसा से वापस आगरा आते समय कन्नौज ये कानपुर के समीप है, इसे कन्नौज भी कहा जाता है। साथ साथ इसका एक नाम है बिलग्राम। इस युद्ध को कन्नौज की लड़ाई या बिलग्राम की लड़ाई भी कहते हैं। सत्रह मई पंद्रह सौ चालीस को शेरशाह और हुमायूं के बीच ये लड़ाई हुई और इस युद्ध में हुमायूं पुनः पराजित होकर हिंदुस्तान के तख्त पर जो है अपना कब्जा गंवा दिया और शेरशाह ने हिंदुस्तान के तख्त पर कब्जा जमा लिया। तो गंगा तट पर स्थित कन्नौज के बिलग्राम में यह लड़ाई हुई, इसीलिए ये लड़ाई हुमायूं के जीवन की एक ऐसी निर्णायक लड़ाई रही जिसने हुमायूं को पंद्रह वर्ष तक, कब तक, पंद्रह सौ चालीस से लेकर के सॉरी <clears throat> पंद्रह सौ चालीस से लेके पंद्रह सौ पचपन तक दिल्ली की सत्ता से दूर रखा। कुछ बातें अगर छूटी हैं तो एस एस सी के पूछे हुए सवालों में डिस्कस करेंगे दोस्त। तो आइए देखते हैं कि हुमायूं से जुड़े हुए कौन कौन से सवाल एस एस सी ने पूछे। <clears throat> GS special का जो है कंप्लीट क्रैश कोर्स स्टार्ट हो चुका है। ये क्लासेस तेरह मई से शुरू हैं और मेरा वादा है कि ये क्लासेस, ये पूरा का पूरा कोर्स जुलाई तक कंप्लीट कर दिया जाएगा।
इन्हीं सारी चीजों को पूरी तरह डिटेल में पढ़ने के लिए हिस्ट्री, पॉलिटी, इकोनॉमी, ज्योग्राफी, इन चारों सब्जेक्टों की जो है एक एक बिंदुओं पर चर्चा करने के लिए आप इस कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं। ये कोर्स बहुत ही इनिशियल प्राइस पर है, ओनली थ्री फिफ्टी पर अभी अवेलेबल है, तो आप इस कोर्स को अभी ज्वाइन कर सकते हैं। इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा। चलिए देखते हैं कि कौन कौन से सवाल हुमायूं से पूछे गए हैं। ये हैं मिस्टर हुमायूं और ये है इनका सबसे प्रबल शत्रु, जी हां, शेर खान। पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, मिर्जा कामरान किस मुगल सम्राट का भाई था? जी हां, ये आपके ssc cgl दो हज़ार बाईस का पूछा हुआ सवाल है। मुझे लगता है कि बहुत आसान सा सवाल है। चार भाई थे, कामरान, अस्करी, हिंदाल और हुमायूं। हुमायूं इनका सबसे बड़ा भाई है। ये ssc cgl <clears throat> जी हां, तीन दिसंबर सन दो हज़ार बाईस के पेपर में आया हुआ सवाल है। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। निम्नलिखित में से शासक शासन काल का कौन सा युग्म सुमेलित है? शेरशाह सूरी पंद्रह सौ चालीस से पंद्रह सौ पैंतालीस, अकबर पंद्रह सौ छप्पन से सोलह सौ पांच, ना ही एक ना ही दो, केवल एक, केवल दो, पहला और दूसरा दोनों। बताइए, बहुत सिंपल सा सवाल है कि दोस्त <clears throat> पंद्रह सौ चालीस पंद्रह सौ चालीस में बिलग्राम की लड़ाई में शेरशाह ने जब हुमायूं को हराया तो हुमायूं दिल्ली से फरार हुआ, उसे भागते हुए अपना जीवन गुजारना पड़ा। पंद्रह सौ चालीस से लेके पंद्रह सौ पैंतालीस पंद्रह सौ पैंतालीस तक शेरशाह सूरी दिल्ली साम्राज्य का स्वामी था। लेकिन कालिंजर के युद्ध के दौरान एक बारूद में गोला फटने की वजह से इसकी मृत्यु होती है और इसके जीवन का समापन होता है। तो शेरशाह सूरी पंद्रह सौ चालीस से पैंतालीस। अब आ जाइए हुमायूं। हुमायूं पंद्रह सौ पचपन में शेरशाह के उत्तराधिकारी को पराजित करके वापस सत्ता पाता है, लेकिन पंद्रह सौ छप्पन में अगले ही साल दिल्ली में सीढ़ियों से गिर गिर करके, पुस्तकालय की सीढ़ियों से गिर के उसकी मृत्यु होती है। तो पंद्रह सौ छप्पन में अकबर बादशाह बनता है और सोलह सौ पांच तक रहता है। तो पहला और दूसरा दोनों ही स्टेटमेंट, दोनों ही कंसर्न सही है। यह सवाल भी ssc cgl दो हज़ार बाईस में पूछा गया है। अगला सवाल आपके लिए, अकबर के शासनकाल के दौरान वह भूमि थी जो तीन चार वर्षों में बंजर पड़ी रही। ये अकबर से सवाल कहां से आ गया यार हुमायूं, ये सवाल तो कल आना चाहिए था। चलिए फिलहाल अब आ ही गया है तो उत्तर बता देते हैं। ऐसी भूमि को चाचर कहते हैं। कल ये सवाल फिर कराएंगे। यस, अगला सवाल, C will be right answer. अगला सवाल, दिल्ली में स्थित हुमायूं का मकबरा किसके द्वारा बनवाया गया है? हुमायूं की के मकबरे को वास्तविक प्रेम की निशानी कहा जाता है? गुलबदन बेगम, बेगा बेगम, हमीदा बानो बेगम, माहम बेगम। बताएं फटाक से, जल्दी से बताएं। तो आपको बताएं, गुलबदन बेगम उसकी बहन थी जो उसके ऊपर किताब लिखती है, बेगा बेगम जो उसकी पत्नी थी, खैर हमीदा बानो बेगम भी उसकी पत्नी है, लेकिन मकबरा बेगा बेगम ने बनवाया है। यह क्वेश्चन एसएससी सीएचएसएल दो हज़ार तेईस में पूछा गया है। Bega Begum will be right answer. Sher Shah का मकबरा कहां स्थित है? खैर इसके बारे में भी चर्चा कल ही होनी चाहिए, ठीक है, लेकिन यहां पहले सवाल आ चुका है तो चलिए चर्चा कर ही लेते हैं। शेरशाह सूरी का मकबरा बिहार में है, सासाराम में। जी हां, सीएचएसएल दो हज़ार बीस। अगला सवाल, ऐतिहासिक शेरशाह सूरी मार्ग किसके बीच होकर गुजरता है? कानपुर से कन्याकुमारी, दिल्ली और मनाली, दिल्ली और अमृतसर, लखनऊ और कलकत्ता। फटाक से आंसर करिए। ऐतिहासिक शेरशाह सूरी मार्ग, ये एसएससी एमटीएस दो हज़ार तेईस में पूछा हुआ सवाल है। दिल्ली से अमृतसर इसका आंसर होगा। आगरा का किला सोलहवीं शताब्दी में निर्मित लोकप्रिय मुगल स्मारकों में से एक है, इसे किसने बनवाया था? तो आगरा का किला प्रेम का प्रतीक है जो शाहजहां द्वारा बनवाया गया है। B will be right answer S S C M T S दो हज़ार तेईस। निम्नलिखित में से कौन सा शहर मुगलों का पहला नियोजित शहर है जिसे मुगलों ने प्लान करके बसाया है? दोस्त वो शहर है फतेहपुर सीकरी जो अकबर के द्वारा बसाया गया है। आज हुमायूं से मतलब कम से कम सवाल है। निम्नलिखित में से किस शासक को दिल्ली में पुराना किला के निर्माण का श्रेय दिया जाता है? दिल्ली का पुराना किला, जी हां, ये किसने बनवाया था? ये हुमायूं और शेरशाह दोनों ने बनवाया है। ये higher secondary ten plus two में आया है दो हज़ार तेईस में। आहा, तो फिर से बता रहा हूं कि जीएस के लिए अगर कंप्लीट तैयारी करनी है मेरे साथ तो आप ज्वाइन कर सकते हैं G S special batch, complete crash course. ये कहने के लिए तो कंप्लीट क्रैश कोर्स है, लेकिन ये फुल कोर्स से भी कम साबित नहीं हो रही है। तो ये इसकी क्लासेस तेरह मई से शुरू है, आप इसे ज्वाइन कर सकते हैं ओनली थ्री फिफ्टी में, ओनली थ्री फिफ्टी में, यस ओनली थ्री फिफ्टी पे करके ज्वाइन कर सकते हैं। और जुलाई तक याद रखिएगा, जुलाई में आपका सारा का सारा कोर्स कंप्लीट मिलेगा। यस, संभव है एक दिन में दो क्लासें करनी पड़े, लेकिन ऐसा करेंगे, बट जुलाई तक इसे हर हाल में कंप्लीट करेंगे। तो आज के लिए दोस्त बस इतना ही, हम फिर मिलेंगे कल दोबारा अगली क्लास में हुमायूं के बाद शेरशाह सूरी पे बात करने के लिए। तो मिलते हैं शेरशाह सूरी की क्लास में, तब तक ले बाबा टेक केयर, जय।